Hello everyone, myself Prateek, your teacher. We are starting with active and passive voice. ये आपका फर्स्ट क्लास से लेकर टेंथ क्लास ट्वेल्थ क्लास तक आता रहेगा टॉपिक, ठीक है। वॉइसेस होती है हमारे पास दो प्रकार की, जिसके अंदर क्या है, फर्स्ट हमारी Active voice है, सेकंड हमारी क्या है, Passive voice है। ओके, चलिए इसके बारे में जानते हैं हम क्या क्या बता रखा है। Active voice और Passive voice में क्या डिफरेंस रहेगा। जब भी Active voice के अंदर आई दे रखा होगा तो पैसिव में वो क्या चेंज हो जाएगा, बाय मी हो जाएगा चेंज। ओके, we दे रखा हो तो हो जाएगा बाय अस हो जाएगा, you they रखा हो तो यू ही रहेगा, ही दे रखा है तो ही का हिम बन जाएगा, ठीक है। शी का क्या हो जाएगा, हर हो जाएगा, इट का इट रहेगा एज it is, दे का क्या हो जाएगा, बाय देम हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब हमें बता रखी है कुछ फॉर्म्स, कैसे बता रखी है Active voice और Passive voice की। सबसे पहले सब्जेक्ट होता है, फिर होता है हमारे पास एक्शन, फिर होता है लास्ट में ऑब्जेक्ट होता है। हर सेंटेंस के अंदर यही चीज़ें गिवन होती है। जब Passive voice की बात करेंगे तो जो आपका ऑब्जेक्ट है वो बन जाता है सब्जेक्ट, ठीक है। जो सब्जेक्ट है वो लास्ट में चला जाएगा, ऑब्जेक्ट आपका स्टार्टिंग में आ जाएगा। क्लियर। अब जैसे कि इसमें फर्स्ट एग्जांपल दे रखा है, अन्ना पेंटेड the house, ठीक है। तो इसमें अन्ना क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया आपका, ये लास्ट में चला जाएगा, और ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, the house. तो आपका बन जाएगा Passive voice के अंदर the house was painted by Anna, ठीक है। पेंटेड था, उसके आगे क्या आ गया, वॉज आ गया। क्लियर। नीचे नेक्स्ट पार्ट आपको दे रखा है, the teacher always ask answers the students question, ठीक है। तो क्या हुआ इसके अंदर, चेंज हो गया, the students questions, ठीक है, आर ज़्यादा है, always answered by the teacher, teacher उसके आंसर देती है, ठीक है। स्टार्टिंग का लास्ट में चला गया, लास्ट का स्टार्टिंग में आ गया, और बीच वाली फॉर्म को आप चेंज कर दोगे। लास्ट में क्या दे रखा है आपको, Ali posted the video game, ठीक है। अली आपका सब्जेक्ट हो गया, ये लास्ट में चला जाएगा, बाय अली बन गया, ठीक है। क्या यहाँ पे वीडियो ऑनलाइन दे रखा है, तो the video was posted online by Ali, ठीक है। जो वीडियो है वो पोस्ट करिए किसने, अली ने करी है, कैसे करी है, ऑनलाइन करी है। I hope so this much is clear, ठीक है। एक एक करके हम इसके बारे में अब और अच्छे से जानेंगे। देखिए ये क्या बता रखा है हमें, देखिए फर्स्ट पार्ट में है हमारे पास simple present tense. Simple present tense के अंदर क्या चेंजेस होंगे, जो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है वो तो थर्ड में चेंज हो जाएगी, और साथ में आपको क्या ऐड करना है, is, M और आर ऐड करना है। Is, M और आर आपको पता होगा, जब भी सिंगुलर होगा तो इज़ लगा देंगे आप, जब आई होगा तो आप एम लगाओगे, और आर कब लगाना है, जब प्लूरल होगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट वन के अंदर क्या बता रखा है, simple past tense. Past tense में क्या हो जाएगा, वॉज और वर आ जाएगा, जैसे इसमें गिवन है, ठीक है। और क्या आ जाएगा, वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है किसमें, एक्टिव में, और पैसिव में क्या हो जाएगी, थर्ड फॉर्म हो जाएगी, ठीक है। फ्यूचर के अंदर क्या होगा, विल और शैल के साथ क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा। बस ये आपको याद रखना है, ठीक है। ये क्या है, इसके फॉर्मूलाज है जो आपको फॉर्मूला याद करने हैं, ये इजीली याद हो जाएंगे आपको मेथड्स, उसके बाद आपको इजीली कर पाओगे। ये सारे सारे रूल्स हैं यहाँ पे। उसके बाद जब है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस, तो आईएनजी आपको देखना है, ठीक है। जब भी आप क्वेश्चन के अंदर आईएनजी देखोगे Active voice के अंदर, तो जब भी इसको पैसिव में चेंज करोगे तो बीइंग बन जाएगा आईएनजी का, ये आपको याद रखना है। जब भी आप क्या देखोगे, कॉन्टिन्यूस देखोगे, जहां भी आईएनजी होगा तो आप बीइंग लगा दोगे। Is am are as it is रहेगा, was were as it is रहेगा, शैल और will as it is रहेंगे, ठीक है। ये आपको याद रखना, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म चेंज हो जाएगी उसके अंदर।
ठीक है, ओके। क्या दे रखा है नेक्स्ट हमें, परफेक्ट टेंस के बारे में बता रखा है। प्रेजेंट परफेक्ट में क्या होता है, हैज़ हैव होता है। इसको देखते आप बता दोगे हैज़ हैव वाला क्वेश्चन है। हैज़ हैव में क्या आ जाएगा, बीन आ जाएगा, ये याद रखना है। परफेक्ट में क्या लगाओगे आप, बीन लगाओगे। Has have been, had been और will have shall have been आ जाएगा। बस ये आपको याद रखने हैं सारे के सारे रूल्स। ये आपने रूल्स अच्छे से याद कर लिए तो आप सारे के सारे क्वेश्चंस को कर पाओगे, ठीक है, चाहे आपके सिक्स क्लास का क्वेश्चन हो चाहे टेंथ का हो, वट एवर इट इज़, ठीक है। चलिए अब हम लेते हैं फर्स्ट पार्ट। सिंपल प्रेजेंट के अंदर क्या चेंज कर रखा है इन्होंने, रिपोर्टर्स राइट न्यूज़ रिपोर्ट्स, ठीक है। रिपोर्टर क्या कर रहा है, लिख रहा है रिपोर्ट्स को, तो इसमें क्या करेंगे हम, चेंज कर देंगे। रिपोर्ट, रिपोर्ट्स का आ जाएगी, स्टार्टिंग में आ जाएगी। क्या है हमारे पास, न्यूज़ रिपोर्ट्स है, तो न्यूज़ रिपोर्ट्स आर रिटर्न, बताया था ना मैंने आपको। जो राइट है उसकी सेकंड फॉर्म, थर्ड फॉर्म बन जाएगी, रिटर्न बन गया और क्या आ गया, आर आ गया उसके अंदर, ठीक है। सेकंड के अंदर क्या बता रखा है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस बता दिया। प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस मैंने क्या बताया था आपको, जब भी आईएनजी देखोगे क्या लगा दोगे आप, बीइंग लगा दोगे, ठीक है। और साथ में क्या हो जाएगा, इज, इसका इज रहेगा क्योंकि क्या है, ब्राउन न्यूज़ ने चेंज करिए बाय माइकल आ गया। पास्ट के अंदर क्या दे रखा है, हायर्ड दे दिया, तो क्या है, वाज या वोर, वर इसलिए आया क्योंकि बहुत सारे वर्कर्स हैं, और हायर्ड का हायर्ड रह गया एज इट इज़, ठीक है। नेक्स्ट में क्या है, पास्ट कॉन्टिन्यूस वॉज आया था, हेल्पिंग, हेल्पिंग देखते आईएनजी आ गया तो क्या लग जाएगा, बीइंग लग जाएगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है ना। चलिए प्रेजेंट परफेक्ट के अंदर आप क्या चेंज करेंगे, प्रेजेंट परफेक्ट में क्या बता रखा है, they have already discuss the book, उन्होंने बुक को रीड कर लिया तो क्या हो गया, the book has already been discussed, ठीक है। बीन बताया था ना मैंने आपको, क्या आएगा जब भी परफेक्ट लगाएंगे तो बीन लगा देंगे, बस आपको बीन याद रखना है। सेकंड में क्या है, he had delivered the letters, तो द लेटर्स आ गया तो क्या है, हैड बीन बन गया, यहाँ पे हैड दे रखा था, हैड बीन बन गया। The company will hire new workers, जो कंपनी है वो नए वर्कर्स को लेगी, तो क्या बन गया, the new workers will be hired by the company, ठीक है, इसके अंदर वो कंपनी उनको ले लेगी। ओके, अब हमें बता रखा है यहाँ पे इन्फानाइट के अंदर क्या पुट कर रखा है, हैज़ टू डिलीवर के अंदर क्या आ जाएगा, हैव टू डिलीवर, क्योंकि वो ज़्यादा हो गए लेटर्स वहाँ पे, ठीक है, डिलीवर्ड का डिलीवर्ड बन गया। ओके, नेक्स्ट वन मोडाल्स में क्या दे रखा है, she must deliver the letters, the letters must be delivered by her, her आएगा इसके अंदर, ठीक है, फर्स्ट इस वाले में भी हर आएगा, आपको ये याद रखना है, इन्होंने लिख नहीं रखा। चलिए अब कुछ examples, the company hires new workers every years, इन्होंने एक ही को सबके अंदर चेंज कर रखा है, ये आप रीड कर लोगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा कि आपको पता लग जाएगा कि इसके अंदर क्या चेंज किया। एक बार फटाफट से इसको पढ़ लेते हैं फिर भी। हायर्स का क्या बन गया, आर हायर्ड बन गया, ठीक है। इज हायरिंग का क्या बन गया, बीइंग लग गया क्योंकि I N G था, आर बीइंग बन गया। ओके, उसके नीचे क्या दे रखा है, हायर्ड दे रखा है, हायर्ड का क्या बन गया, वर हायर्ड बन गया। वॉज हायरिंग का पास्ट कॉन्टिन्यूस वॉज का क्या हुआ, वर हो गया क्योंकि वर्कर्स है बहुत सारे और बीइंग लग गया, I N G था उसके अंदर। हायर्ड परफेक्ट में क्या बताया था, बीन बताया था, बीन लग गया, ठीक है। इसके नीचे फ्यूचर के अंदर सिंपल के अंदर क्या रहेगा, will be बन जाएगा इसके अंदर। हैड हायर्ड में क्या आ गया, हैड बीन हायर्ड, क्योंकि बताया था मैंने आपको परफेक्ट में क्या लगाओगे आप, बीन लगा दोगे। ओके, मोडाल्स में दे रखा है can hire can be hired हो गया। मोडाल्स परफेक्ट में क्या हो गया, मस्ट हैव हायर्ड का बीन आ जाएगा इसके अंदर, दैट्स इट. इसके अलावा इसके अंदर कुछ भी नहीं है। ईजी से है बिल्कुल, बस आपको फॉर्मूलाज को याद रखना है जो भी इसमें बता रखे हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। ये एक और सिंपल सा है बिल्कुल, ये आप बेसिकली लगा लो फिफ्थ क्लास के लिए स्टार्टिंग स्टार्टिंग के अंदर जब बच्चे समझते हैं क्या क्या बता रखा है इसके अंदर। ही राइट्स अ लेटर, तो क्या हो गया, सब्जेक्ट आपका क्या बन गया, प्रेडिकेट बन गया। लेटर यहाँ पे चला गया, ये लास्ट में चला गया, अ लेटर बन गया। इज रिटर्न उसके द्वारा लिखा गया, बाय हिम बन गया, ठीक है, हिम आ गया लास्ट के अंदर। He does not write a letter, तो a letter is not written by him बन गया। He wrote a letter, a letter was written by him, ठीक है। ये छोटी छोटी चीज़ें जो आपको याद रखनी है। यहाँ पे वॉज आ गया, डिड नॉट के साथ सेम आ गया। He will write a letter का क्या बन गया, he will be written, a letter will be written by him बन गया। He is writing a letter, a letter is being written by him. ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जिसको आप रीड करके इजीली समझ सकते हो। हालांकि मैंने आपको पूरा का पूरा समझा दिया है, आपको फिर भी इसके अलावा कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में नीचे डाल सकते हो, मैं आपको दोबारा से समझा दूंगा, ठीक है। जैसे लास्ट वाले पार्ट में क्या बता रखा है, ही हैड, हैड के साथ क्या बताया था मैंने, बीन लग जाएगा, है ना, हैज़ के साथ बी बीन लग जाएगा, और जब भी आपका I N G आएगा क्वेश्चन के अंदर तो बीइंग लग जाएगा। बस आपको ये छोटी सी चीज़ याद रखनी है और उसको लिखना है, ओके। नीचे ये आपके लिए एक एक्सरसाइज है छोटी सी, जिसको आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर जैसे भी, और इसको आप सोल्व करके नीचे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं, ठीक है। होपफुली आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर कोई भी दिक्कत हो आपको तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में डाल सकते हो, मैं आपकी हेल्प करूँगा पूरी, ठीक है। Thank you so much.